हेलो डियर स्टूडेंट्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं हिंदी का पार्ट इसमें UP-TET 2021 जो आपका तेईस जनवरी 2022 को कंप्लीट हुआ है, इसका सॉल्यूशन। इसमें आपका हम Primary अभी कवर कर रहे हैं। Primary में हम आपको चाइल्ड डेवलपमेंट करा चुके हैं। अगला पार्ट है इसका हिंदी। तो हिंदी की बात करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, शब्द की वर्तनी सही है। कौन सा शब्द इसमें है जिसकी वर्तनी सही है? तो हमारा पहला ऑप्शन सही हो जाएगा अनुग्रहित। दूसरा है हमारा कौन सा शब्द शुद्ध है? तो इसका हमारा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा पैतृक, सही है इसका आंसर। नेक्स्ट हमारा सध्वनि का उच्चारण स्थान कौन सा है? तो इसका हमारा ऑप्शन नंबर चार सही हो जाएगा तालु। अगला प्रश्न है हमारा अत्यंत शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है, तो इसका हमारा ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा अति। नेक्स्ट है उपत्यका का अर्थ है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन पर्वत के पास की भूमि। अगला प्रश्न है इस देश में हिंदी भाषा का प्रयोग लिखने एवं बोलने में किया जाता है, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन मॉरिशस। अगला प्रश्न है सूरसागर किस भाषा की रचना है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर चार ब्रज। अगला प्रश्न है वीरों का कैसा हो बसंत कविता किसने लिखी है? तो इसका सही आंसर है सुभद्रा कुमारी चौहान ने लिखी है। नेक्स्ट प्रश्न है क्षेत्रीय में कौन सा विशेषण है? तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो गुणवाचक। अगला प्रश्न है चौराहा शब्द में कौन सा समास है? तो चौराहा शब्द में हमारा समास हो जाएगा द्विगु समास, यानी ऑप्शन नंबर चार हमारा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा निम्नलिखित में से मौलिक अभिव्यक्ति का रूप है, तो इसका ऑप्शन नंबर थ्री हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है हिंदी भाषा में कितनी बोलियां हैं? तो इसका ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा अठारह। नेक्स्ट प्रश्न है सामाजिक शब्द में मूल शब्द और प्रत्यय है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर तीन समाज, समाज प्लस एक। नेक्स्ट प्रश्न है तद्भव पत्रिका के संपादक का नाम क्या है? तो ऑप्शन नंबर तीन अखिलेश सही आंसर हो जाएगा हमारा। अगला है बारह बरस लौ कुकर जीव है और तेरह लौ जी एस आर, यह पंक्ति किसकी है? तो इसका हमारा ऑप्शन नंबर तीन जगनिक सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम अगली स्लाइड पर चलते हैं। इसमें हमें एक पैसेज दिया गया है, तो पैसेज के आधार पर कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो हम पैसेज आप पढ़ लीजिएगा, हम डायरेक्टली इसके आंसर आपको बता देते हैं। फोर्टी सिक्स क्वेश्चन नंबर, इसका सही आंसर हो जाएगा घुमक्कड़ शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो सही अक्कड़। महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका सही आंसर होगा वैशाली, ऑप्शन नंबर एक। नेक्स्ट क्वेश्चन स्वच्छंद में कौन सी संधि है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन व्यंजन। नेक्स्ट है महात्मा बुद्ध ने जब बुद्धत्व प्राप्त किया तब उनकी अवस्था कितनी थी? तो ऑप्शन नंबर एक पैंतीस सही आंसर हो जाएगा हमारा।
श्रुति धर्म का क्या अर्थ है? तो इसका ऑप्शन नंबर तीन हमारा सही आंसर हो जाएगा, वैदिक धर्म। नेक्स्ट प्रश्न है, डका उच्चारण स्थान होता है। डका उच्चारण स्थान क्या होता है? तो ऑप्शन नंबर दो नासिक सही आंसर हो जाएगा हमारा। नेक्स्ट है, चार गज मलबन में कौन सा विशेषण है? तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार परिमाण बोधक। नेक्स्ट प्रश्न, समास का विलोम क्या है? तो समास का जो विलोम है वो हो जाएगा हमारा सही आंसर ऑप्शन नंबर दो व्यास। नेक्स्ट है, शून्य का समरूप क्या है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर तीन शून्य। नेक्स्ट है, आँख की किरकिरी होने का अर्थ क्या है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो अप्रिय लगना। अकाल का पर्यायवाची, अकाल का पर्यायवाची क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर दो दुर्भिक्ष। निम्नलिखित में से कौन सा मिश्र वाक्य है? तो इसका हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, अध्यापक देखते हैं कि छात्र पढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, जिसकी पूर्व से कोई आशा ना हो उसके लिए एक शब्द, तो उसके लिए हमारा ऑप्शन नंबर एक अप्रत्याशित सही आंसर हो जाएगा। मुझसे उठा नहीं गया वाक्य में वाच्य है, तो ऑप्शन नंबर चार हमारा इसका सही आंसर हो जाएगा भाववाच्य। नेक्स्ट है, निष्कपट शब्द का संधि विच्छेद है, तो ऑप्शन नंबर दो नेह प्लस कपट इसका सही आंसर हो जाएगा। तो आज हमने ये कवर कर लिया हिंदी का पोर्शन। हिंदी के पोर्शन में तीस क्वेश्चन थे जो हमने कवर किए हैं। अभी अगले पार्ट पर हम चलते हैं। अगला पार्ट है इसका English. English की बात करते हैं तो English में सबसे पहले हमें पैसेज दिया गया है और पैसेज को हम देखते हैं। तो पहला प्रश्न हमारा है what does encore mean, तो इसका जो हमारा सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा वंस मोर, ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है what did Kim do in the end, तो इसका हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक smile and disappeared. Next question, what does century denote. Century का मतलब क्या होता है? सेंचुरी का मतलब होता है a period of hundred years, अर्थात आपका जो ऑप्शन नंबर तीन होगा वो हमारा सही आंसर होगा। Next what is the magician's name, magician का नाम क्या था? ऑप्शन नंबर चार किम राठौड़, ये हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा what is the meaning of captivated, captivated का अर्थ क्या होगा? तो इसमें हमारे दो मीनिंग दे रखी हैं, एक तो है एस्टोनिश्ड और एक है अरेस्टेड। इन दोनों में ही थोड़ा सा कंफ्यूजन है। वैसे इसका एकदम जो करेक्ट आंसर होगा वो हमारे हिसाब से एस्टोनिश्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the meaning of spontaneous, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो happening suddenly. Next प्रश्न what is a wand, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो स्टिक। नेक्स्ट है what is the meaning of hopping, तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा फर्स्ट जंपिंग।
नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, what kind of adjective are used in the following sentence, a live ass is better than a dead lion. तो इसमें हमारा जो सही आंसर होगा वो होगा, वैसे तो इसमें दो आंसर हमारे हैं, एक तो क्वालिटी और एक डिस्क्रिप्टिव। ज़्यादातर लोगों ने बताया इसका डिस्क्रिप्टिव आंसर, लेकिन डिस्क्रिप्टिव जो है वो क्वालिटी का ही एक पार्ट है, तो इसका वैसे जो सही आंसर होना चाहिए वो होना चाहिए क्वालिटी। तो हम लगा देते हैं इसका सही आंसर क्वालिटी, क्योंकि डिस्क्रिप्टिव जो है वो क्वालिटी का ही एक पार्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following has been misspelled. तो इसमें जो गलत शब्द दिया गया है वो है गवर्नेंस, तो ऑप्शन नंबर चार हमारा इसका सही आंसर हो जाएगा। Pick out the correct synonyms of the word attenuate, तो इसका हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, मेक थिन। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, pick the sentence with the correct conjunction. Correct conjunction इसमें यूज किया गया है, तो हमारा इसका पहला ही ऑप्शन सही हो जाएगा, no sooner had we reach the station than the train left. Next question है, pick out the suitable antonyms of the given word judicious. तो इसका जो हमें एंटोनियम्स देखना है तो इसका एंटोनियम्स हो जाएगा इम्प्रूडेंट, तो इसका सही आंसर होगा option number second, imprudent. Next है fill in the blanks with suitable pronoun. इसमें आपको बताना है कि कौन सा प्रोनाउन आएगा फिल इन द ब्लैंक्स की जगह। My son and my daughter are very fond of, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ईच अदर, क्योंकि दो पर्सन के लिए हम हमेशा ईच अदर का यूज करते हैं। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, which of the following is an example of metaphor. तो मेटाफर का कौन सा इसमें एग्जाम्पल सही है? तो हमारा ऑप्शन नंबर दो, he is a big donkey, हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, he is a big donkey. Next है choose the correct option, study of population is known as. तो पॉपुलेशन की जो स्टडी की जाती है उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं डेमोग्राफी। डेमोग्राफी के अंतर्गत हम लोग पॉपुलेशन की स्टडी करते हैं। तो हमारा ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट है transform of the following into direct sentence. हमें एक इनडायरेक्ट सेंटेंस दिया गया है, उसको हमें डायरेक्ट में कन्वर्ट करना है। I asked Sheila if I might know her father. तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, I said to Sheila comma inverted comma may I know your father. तो ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। The idioms to wring one's own well means, एक जो हमें ईडियम्स दी गई है इसका हमें आंसर बताना है क्या होगा, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, to indulge in self praise, खुद की सेखी मारना। नेक्स्ट प्रश्न है the meaning of the idioms.